पर्यावरण संरक्षण को लेकर इंदौर के आदर्श होलकर साइंस कॉलेज ने एक नई मुहिम की शुरुआत की है। इस मुहिम के अंतर्गत कॉलेज के प्राचार्य से लेकर जन भागीदारी स्ववित्त विद्वानों ने भी साइकिल की सवारी की और पर्यावरण संरक्षण को लेकर जागरूकता का संदेश दिया है। देखिए खास रिपोर्ट। इंदौर के नामचीन होलकर कॉलेज में जन भागीदारी स्ववित्त अतिथि विद्वानों के साथ कॉलेज प्राचार्य और प्रोफेसरों ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा देने और पर्यावरण को सहेजने के उद्देश्य से साइकिल की सवारी की। सभी विजिटिंग जनभागीदारी और सेल्फ फाइनेंस फैकल्टी साइकिल से कॉलेज पहुंची। इसके बाद उत्साह बढ़ाने के लिए प्राचार्य डॉक्टर सुरेश सिलावट ने भी साइकिल की सवारी की। उनके साथ सीनियर प्रोफेसर आरसी दीक्षित भी थे। सेल्फ फाइनेंस संघ के धर्मेंद्र जाट ने बताया कि हमारा प्रयास है कि माह में एक दिन सारी फैकल्टी साइकिल से कॉलेज आए और पर्यावरण बचाने का संदेश दे। इसी मकसद को पूरा करने के उद्देश्य से सुबह 100 से ज्यादा फैकल्टी साइकिल से कॉलेज पहुंची। इसी के साथ उन्होंने छात्रों से भी साइकिल से कॉलेज आने की अपील की। वहीं कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर सुरेश सिलावट ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि कॉलेज में महीने में एक दिन नो व्हीकल जोन रखा जाएगा। इसी के साथ उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में जिले के कलेक्टर और अन्य मंत्रीगण भी इसका प्रयोग करने जा रहे हैं।
आज पर्यावरण से के से मुक्त करने के लिए जो अपने यहाँ इंदौर में बदबू का वातावरण और कार्बन डाइऑक्साइड कितनी निकल रही है वाहनों से, नो व्हीकल जोन के हिसाब से आज हमने साइकिल चलाई। हमारे महाविद्यालय के समस्त प्राध्यापक, करीबन सौ प्राध्यापक लोग थे और उसमें जन भागीदारी गेस्ट फैकल्टी भी थी। और महीने में एक दिन हम नो व्हीकल जोन रखेंगे। आदरणीय कलेक्टर साहब और और अन्य मंत्री भी इस तरह का प्रयोग करने जा रहे हैं। और हमारे महाविद्यालय में अंदर ही हम बहुत जल्द कि साइकिल से आना जाना करेंगे।
आज के दौर में गाड़ियों से होने वाला प्रदूषण पर्यावरण के लिए सबसे अधिक घातक साबित हो रहा है। ऐसे में होलकर कॉलेज की यह मुहिम निश्चित ही स्वागत योग्य है। Bureau report, MP news, Indore.